दोस्तो क्या आपकी हड़ियों में आपको दर्द रहता है या आपको उठते बैठते समय हमेशा दर्द का सामना करना पड़ता है या आपको लगता है कि आपके घुटनों में ग्रीज की समस्य है या ग्रीज कम हो चुका है या आप जोडों के दर्द या घुटनों के दर्द से अराम पाना चाहते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताएंगे जो रातो रात आपके सरीर के सारे दर्द को चूस लेगी और हमेशा आपको इस दर्द से बचा कर रखेगी आपको वात रोगों का कभी सामना नहीं करना पड़ेगा और आप सो सालों तक बिलकुल बिना इस दर्द के जीएंगे और आपने ये एक नुस्खा अपने घर पर बनाना है और आपकी इन सभी समस्याओं का समधान हो सकता है दोस्तो आज की इस वीडियों में हम बात कर रही है एंटिबाइटिक चीज़ की ये है दोस्तो हल्दी जो सबसे बहतरीन नैचरल एंटिबाइटिक इतरहें काम करती है दोस्तो हल्दी आपके सरीर के लिए बहुत अधिक फाइदेबन है और आयुर्वेद में तो हल्दी को बहुत अधिक पोस्टिक माना जाता है और यदि आप इसका प्रियोग दूद के साथ करते हैं तो ये आपके सरीर की केल्सिम और प्रोटीन की कमी को भी दूर करेगी विटामिन की कमी को भी दूर करेगी आपके सरीर को हाइडरेट नहीं होने देगी और आपके सरीर को इस जोडों के दर्द के सभी परकार के दर्द से भी बचाक रखेगी दोस्तो यदि आपको चोट या किसी भी अन्य परकार का दर्द है या फिर आपको सर्दी खांसी के समस्या है दोस्तो तब भी आप इस नुश्खे का सेवन कर सकते हैं दोस्तो इस हल्दी को लेने से आपके स्रीर की रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ती हैं इस हल्दी को लेने से आप हड़ियों के दर्द से बच रहते हैं ये हल्दी आपको पेट की समस्याओं से बचाक रखती हैं आपके सरीर में जो विसेले टोकसिंस है उनको बाहर निकालने का काम करती हैं आपके चेहरे पर भी नया गलो लाती है दोस्तो हल्दी में एंटी सेफटिक और एंटी बेक्टिरियल गुन होते हैं जो खुझली और मुहासों से आपको बचाकर रखती हैं दोस्तो हल्दी अर्थरैटिस की बीमारी से आपको बचाती हैं हल्दी एनिंद्रा की बीमारियों का इलाज करती हैं ये फेपडों में कफ साइनस जैसी बीमारियों से भी आपको बचाती हैं आपके बलड को साफ करने का काम भी करती हैं आपके लीवर को मजबूत बनाती है आपको पेट की बमारियों से बचा करकती हैं तो देखा दोस्तों कितनी कारगर है ये हल्दी और हम आपको इस हल्दी का प्रॉपर यूज बताएंगे जिससे कि आपको इस हल्दी का प्रोपर फाइदा मिले और आपका सिर्व सभी परकार के वात रोगों से बचा रहे और आप सो सालों तक बिल्कुल निरोगी जीवन जीए तो दोस्तों आपने इसके लिए क्या करना है इगला से दूद लेकर आग पर उबलने के लिए रखना है और अब इसमें इस थोड़ी सी कच्ची हल्दी को कूट कर इसमें डाल देना है जैसे कि यह हमने डाल दी दोस्तों अब आपने इसमें डालनी है एक चुटकी दालचीनी पाउडर दोस्तों यह आपको सर्दी खांसी से बचाकर रखेगा आपके सरीर की रोप परतुर्दक्शंता को बढ़ाएगा अब आपने इस दूद में डालनी है एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर दोस्तों यह काली मिर्च का पाउडर इस हल्दी को के जितने भी गुण है वो आपके सरीर में उबजार करेगा जिससे कि आपको प्रोपर रुप से इस हल्दी वाले दूद का फाइदा मिलेगा हम हल्दी वाला दूद तो पीते हैं लेकिन उसका हमें पूरा फाइदा नहीं मिलता क्योंकि हम उसमें काली मिर्च का परियोग नहीं करते हैं यह काली मिर्च हमारे सरीर को हल्दी वाले गुणों को अवसोचित करने के लिए प्रेड इसलिए आप जब भी हल्दी वाला दूद बनाएं तो इसमें एक चुटकी काली मिर्च के पाउडर का जरूर प्रयोग करें दोस्तो अब आपने इस दूद को तीन उबाल देने हैं और जब तीन उबाल आ जाएं तब आपने चान कर इसका सेवन करना है और दोस्तो इन चारों चीजों का मिस्रम दूद, हल्दी, काली मिर्च और दालचिनी ये दोस्तो आपके स्रीर के लिए एक निरोगी नुस्खा बन जाएगा जो आपके स्रीर को निरोगी बनाएगा आपके स्रीर की हर अतने हैं की बीमारी का इलाज करेगा दोस्तो आपके दर्द को चाट जाएगा जिससे कि आपको कभी जीवन में दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा और इस दूद का सेवन आपने लगातार 21 दिन तक करना है और वो भी रात को सोते समय इससे आपको नीनी भी अच्छी आएगे जिससे कि आपके स्रीर में अनर्जी बरक्रार रहेगी घुटनों के ग्रीस की घुटनों के जोड़न के दर्द की घुटनों के दर्द की आपको कभी समस्या नहीं आएगी तो दोस्तों देर किस बात कि है आप भी सनुस्खे को आज ही बनाएए और इस नुस्खे का प्रयोग कीजी और अपने सरीर को बिलकुल निरूगी बना दीजी तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेर जरूर कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिपकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों